हुआ है हलो गाइज विगी वीडिया चैनल में आपका स्वागत है मैं विपल जैन आज आपकी लाया है उप समुच्छे पर आधारे महकूर प्रमे यानि इंपोर्टर थ्योरम देश दों सबसे हैं देखे रहे विगी वीडिया चैनल मैं जैसे कि पित्र यहां पर मैंने चार थ्योरमों को लिख रखा है बहुत इंप्रटर थ्योरम ने हुस समझना जो पर दी है तीन थ्योरम तो विल्कुल स्वाल भी समझे है 34 धरंगो मैं स्वाल करूँगा यहाँ पर देखे रिक्त समुझ परतिक समुझ का अप समुझ होता है यह पहली पहली था अब आप यह समझे है रिक्त समुझ होता है लल सेट यानि एक ऐसा सेट जिसमें कोई भी अभयाफ़ नहीं है वह हमारा हेते समुझ कहारता है तो परिभाच्या कहने का मतलव है अगर कोई भी नियल सेट है तो वो अपने सेट का ये 통िप शमुझ होगा वो सब सेट होगा बैसे इसमें कोई समझाने वाली बात है नहीं जो बात लिखी है उसी से आप समझ सकते हो, अगर आप फिर भी करना चाओ दुम्य यहां, बेली थ्यवर्ण के अमसार माना एक को ही समझ है, तता ही वेगत समझ के बात हो रहे हैं, तता हाई एक वेगत समझ है ग्ता था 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 5 8 ठीक है? 5 है तो प्ता है 5 है? 5 का मजर्व क्या है? भीजनल महना था कोई समेख क της यहां 5 से कंदीिशन है कि 5 में कोई भी अश्थ जहानग होता है वहाँ कोई अश्थcket नहीं होता नल सेट की डेफिनीशन भी यह होती है नल सेट अब उसे कहते है जिसमें कोई भी अभ्याग नहीं है तो यहां पर लिखा भी है रिक समझ प्रतिय का अब यहां पर आप फाई का प्रतेग अव्याब समुझ ए में होगा फाई का अत्वा फाई का एबरी मेंबर सेट ए में वो ना यानि फाई सबसेट ए इतना ही है और इस मुझे अना कोई श्राइब पाई है दूसरी अब बात कर रहा हूं प्रतेग समुझ स्वयं का उप समुझ होता है प्रतेग समुझ स्वयं का ही उप समुझ होता है जैसे आप सबोज मानिये मैंने यहां पर भी माना एक कोई समुझ है माना, एक कोई समुझ है, जिसका प्रतेग अभिया, यानि एक कोई समुझ है, एक कोई मेंबर, इसका इस सेट एक का प्रतेग मेंबर, ए मेंबर, इस प्रकार, यानि कहने का मितलब है, प्रतेग समुझ है, स्वयम का उप समुझ होता है, जैसे एक कोई सेट है, और एक के बरा यानि A सबसे B है छोटी छोटी बाते हैं आप अगर इनको लर्ण करने तो पिया के लिए दो है आप यहां लिखा है किनी तीन समुच्च A, B, C के लिए मैंने यहां पर कुछ अदूरी बात लिए कुछ अदूरा सा लग रहा होगा आपको पता नहीं क्या लिखा है तो मैं यहां पर किलिए कर दे रहोगा उपको देखें यहां पर सबसे पहले तीन समुच्च के लिए तीन समुच A, B, C के लिए अगर तीन समुच दियें A सबसेड B ठीक है? B सबसेड C तो A सबसेड यह प्रूब करते हैं हमें दिखाना है कि लिए क्लिए समुच A, B, C आप यह कैसे करेंगे? वो देखेंगे सबसेड पहले हम पहला वारा देखें A सबसेड ठीक है? यहां पर X belongs to A यानि X का प्रतेग अभयव A में X का अभयव X अभयव है A में और X belongs to ठीक है? implies that X belongs to B अब दूसरा साइड उखाएंगे B सबसेड C इसमें भी हम यही करेंगे X belongs to B implies that X belongs to C अब इससे नमबर 1 करेंगे इससे पर 2 डाय ठीक है? सब्भी करें 1 2 2 अब देखिए यानि X मेंबर है A का भी है यहां पर भी X मेंबर भी है यानि यह दोनों कमन है तो हम इसको लिखेंगे X belongs to A A X belongs to A implies that X belongs to B implies that X belongs to C तो यानि यह हो जाएगा मैं इसको डायरेक लिख सकता हूँ X belongs to B implies that X belongs to C यानि A इसको ले रहा हूँ देखिए यहां लिखाए से दिखिए किसी finite set के अभयव यानि finite set में जो मेंबर है small N हो तो उसके घात set में 2N मेंबर भोते हैं या उसके सभी मेंबरों की संक्या 2N मेंबर ही होती है अब यहां पर समझने वाली गया बात है यह समसी है आप कि हम किस तरीके से stop करें देखिए यहां पर से दिखिए यह दि किसी finite set के अभयव small N हो तो उसके घात set में 2N में इसके घात set के बारे मैंने भी आपको घात set के बारे में नहीं बता रहा तो घात set के बारे में भी आपको इसी से पता लग जाएगा तो सबसे पहले जो भी है मैं बहुत सौट लेके चलता हूँ आपको जिससे आपको बैसे ही समझने आ जाए जैसे समुझन N के निमलिखित ओप समुझन यह आप ऐसे सूच दीजिए इसको हम अभी है श्माल N हो तो इसके एक हाथ सेट मैं कोप समझ्च्यों की संख्या देख शालिशन चौथी प्रमे हम कर रहे है हाईनेट सेट के अभी है श्माल हमन है मैं लिखता हम माना A बराबर A1 A2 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 A3 A1 A2 A3 A2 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 A3 अब यहाँ पर यह कह रहे हैं कि जदी इसके एक हाथ सेट में टू एंड में परभूते हैं वहों को लेकर यह केट अभी वहों को लेकर A1 A2 A2 डॉट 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 इस तरीगे से इस परकार से A1 A1 इस परकार से A2 A1 अब नुट यहाँ पूझी डॉट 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 गॉट डॉट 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 nc2 उपसमुच्य बनेंगे ठीक है अब तीसरी कंडिशन आप हम तीन तीन अभयों को लिए गरें इस प्रकार nc3 उपसमुच्य बनेंगे इस प्रकार n-n-n अभयो लिए तो उपसमुच्य बनेंगे तो अभयों कि इसप्रकार n-n अभयों मेंसे इस प्रकार n-n अभयों मेंसे अगर लिए जाते हैं तो आप समुच्यों के संदम क्या nc n-n लिए हो गी अब हम इन सभी अब यहाँ कोई कहड़ा कर दें भीン तो समस्त होई कि इस getirES क्या कि उजाएक़ दिख्या दिखिए समोच्छ और समच्य प्रत्य समोचका हैं पहले हैं उसमें सभी मैं आप दयानगो। अगर किसी भी सैटिफ़ाए, आप मेंबर देख रहे हो, उसमें रिक्टर समुझ आप रखोगे, मैं भी एक्जाम्पल में मादजा भी आपका की जातर दूरू कि रिक्टर समुझ क्यों आएगा, समझे है, रिक्टर समुझ पहला हो गया, इस सब भी को जोड़ेंगे, न, n, nc1, nc2, nc3, dot dot, ncn, तो हम रिक्टर समुझ हो गया, फाई, इसकी वैलू हम 1 ले ले रहे है, या रिक्टर समुझ फाई है, तो हम इसको इस इस तरह से लिखते है, nc0, nc1, nc2, nc3, dot dot, ncn, ठीक है, अब यह हो गया, अब यह आपने पढ़ी होगी, बाइनोमिय चाह रहा जिसे कहते है, यहां पर जो फॉर्म लग रही है, यह लग रही है, यह लग रही है, बन प्लस, x पर पावर है, ठीक है, अब इसमें क्या होता है, nc0, nc1, nc2, x2, nc3, xq, dot dot, ncn, x पर पावर, x, यहां पर आप यह लग रही है, यह जो फॉर्म है, बन प्लस, x पर पावर है, यहां देखिए आप, 0, 1, 2, यहां, x पर पावर, यहां, x पर पावर, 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 x पर प पर होते हैं, हाँ यदि इसमें उपसमच्यों की एन अभ्याव वाले समच्च में उच्छत उपसमच्च देखें जाएं, उच्छत उपसमच्च यही पर मैं देख दे रहा हूँ 1 plus 1 पर पावर एंद बरावर 2 पहला एंद, हाँ यहां पर अगर उच्छत उपसमच्च आपसे पूंच्च दिया जाएं, तो इसमें उच्छत उपसमच्चों की सर्क्रिया उपस पावर एंद माइनस पन दोगी, उच्छत उपसमच्च्च आप देखिए इसके कुछ उपसमुच हम जानते हैं, यदि उपसमुच पूछ लिए जाए किसी के, मैंने आपको अभी कहा था कि कुछ फॉर्म हम आपको बताएंगे, कि आपको समझ में आ गए होगी, कोई भी मेंबर होगा तो 5 तो आ नहीं आना है, अब कैसे आएगा, वो स सबोज मानिए, A वराबन, A, B, C, ये दिया मार, कहा आपसे, समुच्यों के सभी उपसमुच लिए, समुच्य के सभी, समुच्य के सभी, उपसमुच, लिए, देखिए, मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर कितने मैंबर कितने है, तो इसका हो जाएगा 2,5,3, यानी कितने मैंबर आएगे, आठ मैंबर आने चाहिए, टोटल, वहाँ पसमुच्य बनने चाहिए, इस से इट के, अब देखो यहाँ कैसे बनते, सबसे बहले, प्रतेक्तसमुचे का उपसमुचे हुआ सबसे पहले क्या लिखेंगे रखाओ अब पहले सिंगल सिंगल लेंगे सम धिक्शत एफ्या ग्रैकर अबन लेंगे divers B CARience एफ्या हम फ्यक्स ऑप शीए लानति क्याइट अप प्याविक्द लिया अब ट्रिपिल लेंगे, A, B, C, यह हो गया, तोटा, अब यहां देखो, मेंबर हमारे कितने हो गया, हाथ है कि नहीं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचमा, छटमा, साथमा, और आटमा, यानि यह यह थोरम है, वो इसी पर है, और पहली थोरम क्या कह रही है, रिक् प्रतेग में आना है, मैं नेक्स यह और पता दे रहूं आपको, जैसे, 1,2,3,4, यहां पर कितने मेंबर है, टोटल, टोटल मेंबर है, सेट के, चार, यानि दोपेग हाग, चार, यानि कितना हो जाएगा, 16 मेंबर आने चाहिए, टोटल, ठीक है न, तो यहां पर, आप दे फिर दूसरा, sorry, 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, फिर 1,2, फिर 1,3, फिर 1,4, ठीक है, फिर लेंगे 2,3, फिर 2,4, फिर लेंगे 3,4, ठीक है, फिर लेंगे 1,2,3, फिर लेंगे 1,2,4, ठीक है, फिर लेंगे 2,3,4, फिर लेंगे 3,4,1, ठीक है, फिर लेंगे 4,3,1, ठीक है, यह हो गाए, फिर यह हो जाएगा 4 कॉमा 3 कॉमा 2 देखे गिनिया आपके कितने होगा एक टीचार पांच छे साथ आठ नौ तस क्यारे बारे देरे चुगदर बंदरे सोले ठीक है आपको समझ में आया इस तरह से हम इसकी फॉर्म को ले लेता है यह हमारा घात सेट है पावर सेट है और यह हमारे और किये जाते हैं अगर घात सेट को भी हम इसी तरह से कहते हैं यदि आप से हम पूछा जाए कि घात सेट बताईए तो यही घात सेट है और यही हमारे तब से पूछ नहीं है कंडिशन दोनों की सेब ऐसे ही घात सेट और फॉप समुझ को अगर हम आप से पूछे है गात समुच्य लिखो तो मित्रों यहाँ पर यह दोनों करडिशन सेव हैं गात सेट की और उप समुच्य की एक ही बात है एक ही चाहिए हाँ यादि आपसे उचित समुच्यों की संख्या आपसे उचली जाए तो आपको वहाँ पर दोपे घात एन यानि आठ में से एक समझ्धी समुच्य। समुच्य की क्या होटा उसे समझना बहुत अबस्क्या है कि समझ्चय को आ cumpl호 समुच्य के बारे जाए और आप्याश करणी तो भी अप्यास कुस्त का से समय कश्यों को चुरूब करें अच्छे से घिक है अब समश्श्श्य समुच्य की जाmy तो अस ग एक समुझ है, ठीक है, यूनिवर्सल सेट इसको कहते हैं, अब देखिए, यहाँ पर यह में निकालना है, अब है क्या समझती समुझ यह सार मिचते समुझ होता क्या है, पहले इसको समझना आपशके, समझती समुझ को समझने से बेले कुछ मैं आपको बताना चाहूँ, जैस जैसे मैं आपको उधार के बाद दो समझाँगा जिससे आपको क्लिया दो है, जैसे कई सेट आपके सामने दिखिया है, फिर लिखा आए, दो कौमा की, फिर लिखा आए, एक कौमा, दो कौमा, पी कौमा, जाए, यह चील दिखिए है, आपके सामने, समझती समझ के बारे मे यह सबसे धिए सबसे बड़ा सबसे वह वहारा सबसे बढ़ा सेट कैसे है. इसनि एसी सबसे बढ़ा सेट केकर ghosting और यह कौन हो घा को जहें हो गया है isn't with you, यह हमारा समस्टी समच हो गया अब आप सबोज माढऄे, अब आप को मैं परवाशा के अनुशारा बता दे रहो से जबी समच' से सबी समच' उस बीसे समच' उस समच' होग लें which समच्टी समच' काया दीे लिए कुछ दी लिए समच' मैंने यहां पर कुछ समुझ दे रख दे, कुछ दिये हुए समुझ में हुआ समुझ, कुछ दिये हुए समुझ में हुआ समुझ, जो से सभी समुझ का अधी समुझ, से सभी समुझ का अधी समुझ हो समस्टी समुझ कह राता है, अधी महान है अधी पती, यानि राजा हो, यानि सबसे बड़ा हो, कुछ दिये हुए समुझ में हुआ समुझ, जो से सभी समुझ में अधी समुझ हो, यानि राजा हो, अब इन देगों मैंने कुछ दिये समुझ हो, इसमें इसे सबसे बड़ा जो खारन दिये है इसके ये सारे ये अदिपती हो गया है इसे अदिपती हो गया है इसे अदिपती हो तो इसे समझ्ष्टी समझ्ष्टी कहते है समझ्ष्टी समझ्ष्टी कहते है इसे यू से रूपिता है यह हो जागा यू वरावा वन कॉमा टू कुछ और एक्यामपल आपके सामने रख रहा हूं जिससे आपका बिल्कुल की दिया हूं आप चैसे सपोज मानिये कुछ दिये समुझ मैं कुछ दिये समुझ रख रहा हूं ए कॉमा ए क्या होगा समिष्टी समुझ क्या होगा ए इसका समुझ क्यों होगा ? आपके समुझ तक इस तरह के कई प्रश्मा वहा है समुझ स्कुझ से समुझ क क्या होगा ? पिर भी अगर आपकी बोश्शा zeggen रहती है विजिशन के बाते है असा उस्चा को बताएं देखकेरिए विजिट रिखिजन अरे में इसेर करों और अपने मित्रों को बताएं इस चैनल के वारेपर थे जिने जए जईवारी